राहुल गांधी कहीं जाएं, भाषण दें और वो कोई गलती ना करें, ये तो हो ही नहीं सकता। राहुल गांधी कहीं जाएं, गलती करें और वो ट्रोल ना हो, ये भी संभव नहीं है। देहरादून की विशाल जनसभा को जब राहुल गांधी संबोधित कर रहे थे तो उनसे क्या चूक हो गई और क्यों वो तमाम लोगों के निशाने पर आ गए, पूरी खबर आपको विस्तार से बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. एक विशाल जनसभा को राहुल गांधी ने देहरादून के परेड मैदान में संबोधित किया, लेकिन बीजेपी के निशाने पर और सोशल मीडिया में कई लोगों के निशाने पर राहुल गांधी आ गए हैं। सबसे पहले आप ये सुनिए कि राहुल गांधी ने ऐसा क्या किया जिसके बाद वो तमाम लोगों के निशाने पर आए।
कुछ दिन पहले हेलीकॉप्टर में रावत जी की मृत्यु हुई, उनकी पत्नी और आर्मी के बाकी लोग, लोगों की मृत्यु हुई, उनकी आज हम याद करते हैं।
वास्तव में जिस समय राहुल गांधी मंच पर थे, भाषण दे रहे थे, सैनिकों का सम्मान कर रहे थे, वहीं पर उनसे ये चूक हुई। जिन जिन लोगों ने अपने देश के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है उनका वो जिक्र कर रहे थे, साथ-साथ सैनिकों का सम्मान भी कर रहे थे। ऐसे में जिक्र आया देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत का। यहीं पर राहुल गांधी से चूक हो गई। एक तो वो जनरल साहब के नाम का पूरा उच्चारण नहीं कर पाए, वो शायद भूल गए और उन्होंने सिर्फ रावत जी कहकर ही संबोधित किया। और एक चूक और हो गई कि जनरल लगाना राहुल गांधी भूल गए। इसके बाद वो ट्रोल आर्मी के निशाने पर आ गए और बीजेपी के साथ-साथ उत्तराखंड क्रांति दल ने भी इसे उत्तराखंड का अपमान बता दिया। आप एक बार फिर से देखिए कि राहुल गांधी से चूक कहां पर हुई।
कुछ दिन पहले हेलीकॉप्टर में रावत जी की मृत्यु हुई, उनकी पत्नी और आर्मी के बाकी लोग, लोगों की मृत्यु हुई, उनकी आज हम याद करते हैं।
ये तो बात हो गई कि एक सैनिक अधिकारी के नाम के पहले उसका पद न लगाने को लेकर और रावत जी कहकर संबोधन करने को लेकर। लेकिन एक चूक और हुई है, ये कहा जा रहा है। ऐसी बात प्रचारित की जा रही है कि जनरल रावत शहीद हुए हैं, जबकि राहुल गांधी ने कहा रावत जी की मृत्यु हो गई। और वास्तव में जब सैनिक कार्रवाई में किसी का देहांत होता है तो ही शहीद का दर्जा उस सैनिक को या उस सैनिक अधिकारी को दिया जाता है। ये हम सबको मालूम है कि ये एक दुर्घटना थी। अभी तक सरकार ने इसे कोई सैनिक कार्रवाई नहीं बताई या ना ही इस पर कोई जांच रिपोर्ट अभी सामने आई है। जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है उसकी जांच में अभी दो हफ्ते का वक्त मांगा गया है। दो हफ्ते में शायद वो रिपोर्ट सार्वजनिक होगी और तभी ये तय हो पाएगा कि हेलीकॉप्टर के क्रैश होने की वजह क्या थी। अगर वो हेलीकॉप्टर किसी दुश्मन देश के किसी भी कारण से गिराया गया है तो हो सकता है जनरल बिपिन रावत को शहीद का दर्जा सरकार दे, लेकिन अभी सरकार ने उनको शहीद का दर्जा नहीं दिया है, इसलिए उनके नाम के आगे या पीछे कहीं पर भी शहीद जैसे शब्द का जिक्र नहीं किया गया है। लेकिन राहुल गांधी से चूक तो हो ही गई है, ना उन्होंने जनरल शब्द का इस्तेमाल किया और ना ही पूरा नाम उन्होंने लिया, और इसके बाद ही वो सबके निशाने पर आ गए। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो भूलवश हो जाती है, जिसको गलती कहा जाता है, और कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कही जाती है लेकिन वो इंटेंशनली कही जाती हैं। यहां पर राहुल गांधी जिस तरीके से भाषण दे रहे थे उसमें ऐसा लगता नहीं है कि उन्होंने किसी इंटेंशन से, किसी के अपमान करने की नीयत से कोई बात कही है। भूल जाना, गलती हो जाना शायद एक बड़ा कारण है जो मंच पर दिखाई दिया। अब जो भूल हो गई है उसका खामियाजा तो भुगतना ही पड़ेगा और सोशल मीडिया पर उसका खामियाजा कांग्रेस और राहुल गांधी भुगत ही रहे हैं। साथियों, आपको ये रिपोर्ट अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।